Bollywood bulletin. हुमा कुरैशी ने कहा, अपने राजनीतिक विरोधियों को कड़ी चुनौती देती हैं रानी भारती। हाल ही में हिट स्ट्रीमिंग शो महारानी के तीसरे सीजन के लिए काफी सकारात्मक प्रतिक्रिया पाने वाली एक्ट्रेस हुमा कुरैशी ने शो में अपने किरदार को लेकर आईएनएस से खुलकर बात की। तीसरे सीजन में दिखाया गया है कि पति की हत्या के मामले में फंसाए जाने के बाद जेल में बंद हुमा की मुख्य किरदार रानी भारती कैसे वापसी करती है। बाहर उनके बच्चों पर हुए हमले के बाद वह अपने राजनीतिक विरोधियों को कड़ी चुनौती देती नजर आती हैं। हाल ही में एक्ट्रेस ने streaming film Monica oh my darling में फिल्म निर्माता वासन बाला के साथ अपने पिछले जुड़ाव और महारानी के बारे में आईएनएस से खुलकर बात की। शो में अपने किरदार के बारे में बात करते हुए एक्ट्रेस ने बताया, रानी भारती एक ऐसा किरदार है जो अपने विरोधियों के लिए बनाई गई योजना अपने तक ही रखती है। वह उन साजिशों से भी वाकिफ है जो उन्हें नीचे गिराने के लिए रची जा रही हैं। लेकिन वह हमेशा अपनी ईमानदारी से समझौता किए बिना उभरकर सामने आती हैं। एक्ट्रेस करिश्मा तन्ना ने कहा, स्कूप ने दिलाई अभिनय की दुनिया में नई पहचान। 2001 में एक टीवी शो से अभिनय में कदम रखने वाली एक्ट्रेस करिश्मा तन्ना ने कहा कि 2023 में रिलीज हुई सीरीज स्कूप ने उन्हें अभिनय की दुनिया में नई पहचान दिलाई। एक्ट्रेस ने बताया कि इसके बाद ही लोगों ने उन्हें गंभीरता से लेना शुरू किया। लैक्मे फैशन वीक के दौरान एक्ट्रेस ने आईएनएस को बताया, सीरीज स्कूप से पहले भी लोग मुझे इस इंडस्ट्री में जानते थे, मगर स्कूप ने मुझे अभिनय की दुनिया में नई पहचान दिलाई है। इसके बाद ही इंडस्ट्री ने मुझे गंभीरता से लेना शुरू किया। मेरे काम के बाद लोगों में मेरे प्रति बदलाव आया। एक्ट्रेस ने महत्वाकांक्षी डिजाइनरों के सपनों और जुनून को रैंप पर उतारा। यह पूछे जाने पर कि जब वह इंडस्ट्री में जगह बनाने की कोशिश कर रही थी तो क्या उन्हें सपोर्ट मिला, करिश्मा ने कहा, नहीं, मुझे कोई सपोर्ट नहीं मिला। shahrukh खान के साथ आइकॉनिक पोज देते दिखे Hollywood singer Ed Sheeran. Shape of You, Perfect, Thinking Out Loud जैसे चार्टबस्टर्स देने वाले मशहूर Hollywood singer Ed Sheeran Mumbai में 16 मार्च को आने वाले अपने म्यूजिक कॉन्सर्ट के लिए पूरी तरह तैयार हैं। अपनी मुंबई यात्रा के दौरान उन्हें सुपरस्टार shahrukh खान के साथ देखा गया।
उन्होंने सुपरस्टार के साथ फेमस पोज भी दिया। अल्लू अर्जुन अभिनीत फिल्म अला वैकुंठपुरमुलु के गाने बुट्टा बोम्मा पर अरमान मलिक के साथ थिरकने के बाद एड शीरन ने बॉलीवुड के सुपरस्टार shahrukh खान से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने बॉलीवुड स्टार का फेमस आइकॉनिक पोज दिया। उनकी यह मुलाकात सोशल media पर वायरल हो रही है। shahrukh और एड शीरन दोनों ने अपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर इस मुलाकात की पोस्ट शेयर की। शेयर किए गए वीडियो में shahrukh को पेपरकटिंग प्रिंट वाली ढीली शर्ट पहने देखा जा सकता है, जिसे उन्होंने रिप्ड जीन्स और स्नीकर्स के साथ पेयर किया है। जेएनयू में बस्तर फिल्म की प्री स्क्रीनिंग दो बार काटी गई बिजली। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जेएनयू में राष्ट्रीय कला मंच द्वारा बस्तर फिल्म की प्री रिलीज स्क्रीनिंग की गई। बुधवार को हुई स्क्रीनिंग के दौरान फिल्म के डायरेक्टर सुदीप्तो सेन भी मौजूद रहे। फिल्म में देश में माओवादी आतंक से ग्रस्त एक क्षेत्र की कहानी दिखाई गई है। स्क्रीनिंग आयोजित करवाने वाले छात्रों का कहना है कि इस दौरान कई बार शरारती तत्वों एवं जेएनयू प्रशासन द्वारा बिजली काटने की कोशिश की गई, लेकिन फिर भी छात्रों ने फिल्म की पूरी स्क्रीनिंग देखी। राष्ट्रीय कला मंच आरकेएम के संयोजक गौरव ने बताया कि जेएनयू के छात्रों को यह फिल्म बहुत अच्छी लगी। यह खचाखच भरे हॉल और छात्रों के उत्साह से जाना जा सकता है। इस फिल्म को दिखाने का उद्देश्य वामपंथियों के सच को छात्रों के मध्य उजागर करना था। बीएनटी की खास पेशकश।